गर्मी के मौसम में कभी कभी कुछ चटपटा, सादा और कुछ अलग सा खाने का मन करता है, तो आज मैं ऐसी ही रेसिपी लेकर आई हूँ। Hello everyone, welcome back to our channel Amita kitchen. Friends, आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं नेनुआ और चना की बहुत ही कम मसालों में बनने वाली सब्जी, जो बिल्कुल सादी है लेकिन ये खाने में बहुत ही चटपटी है। इसे हमने बिल्कुल अलग तरह से बनाया है। आप ये सब्जी सिर्फ 10 मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके ही जाएं और घंटी को ज़रूर दबा दें, जिससे हमारे सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकें। और आप हमें इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। nenua ki sabji बनाने के लिए हमने 1 किलो नेनुआ लिया है। इसे हमने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और इसके सारे पानी सुखा लिए हैं। सबसे पहले हम इसे छील लेंगे और इसके सारे छिलके हटा लेंगे। इसके कॉर्नर हम निकाल देंगे। इसे हमें आलू की तरह नहीं छीलना है, इसे इस तरह से छीलेंगे। इसे हल्का हल्का इस तरह से खरोच लेंगे तो इसके सारे छिलके निकल जाएंगे। क्योंकि नेनुआ भी सॉफ्ट है तो इसके छिलके आसानी से निकल जाते हैं। हमारे यहाँ इसे नेनुआ, तोरई या फिर स्पंज गार्ड कहा जाता है। आप क्या इसे क्या कहते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह से हम सारे नेनुआ को छीलकर इसके छिलके हटा देंगे। सारे नेनुआ को हमने छील लिया है। अब इसे हम छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। आप इसे छोटे, बड़े, मोटे, पतले जैसे पीस में चाहे काट लें, क्योंकि ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। इसे हम गोले गोले पीस में काट ले रहे हैं। और ये देखिए, सारे नेनुआ को हमने पतले और गोले पीस में काट लिया है। और ये 4 बड़े साइज़ के प्याज को हमने बिल्कुल पतला पतला काट लिया है। और ये हमने 7-8 लहसुन की कलियाँ लिया है और 4 हरा मिर्च लिया है, इसे भी काट लेते हैं। और ये हमने आधा कप चना लिया था, इसे ओवरनाइट भिगा दिया था और चना अच्छे से फूल गया है। इसे 7-8 घंटे ज़रूर भिगा के रख दें। अब गैस पे हम प्रेशर कुकर रखेंगे। इसे हम प्रेशर कुकर में बनाएंगे क्योंकि इसमें हमें चना भी डालना है, तो प्रेशर कुकर में चना जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। और अगर आप इसमें चना नहीं डाल रहे हैं तो इसे पैन में भी बना सकते हैं। अब इसमें हम 3 से 4 टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे। ऑयल आप कम ज़्यादा कर लें। इसमें हमने सरसों का तेल डाला है। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज करते हैं उसी में बना लें। अब इसमें हम 1/4 चम्मच नमक डालेंगे और अब तेल को गर्म होने देते हैं। सरसों के तेल में नमक डाल देने से तेल का कलर भी अच्छा आ जाता है और सरसों के तेल का कड़वाहट भी कम हो जाता है। लेकिन अगर दूसरा कोई तेल यूज कर रहे हैं तो उसमें नमक न डालें। अब तेल गर्म हो गया है। अब इसी में हम आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को चटकने देते हैं। जीरा चटक गया है। अब इसमें हम डालेंगे कटा हुआ हरा मिर्च। 4 हरे मिर्च को हमने बिल्कुल बारीक काट लिया है और कटा हुआ लहसुन भी इसी में डाल देते हैं। और इसे हम 1-2 मिनट तक फ्राई कर लेते हैं, जिससे लहसुन और हरा मिर्च थोड़ा पक जाए।
इसे हमने 2-3 मिनट भून लिया है। अब लहसुन का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। हमने 4 बड़े साइज़ का प्याज काटा है। इसमें प्याज थोड़ा ज़्यादा रहता है तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब प्याज को भी हम लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेते हैं। प्याज को भी हमने 3-4 मिनट तक भून लिया है और ये देखिए अब ये हल्का ब्राउन हो गया है। और ये देखिए अब इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे चना जो हमने भिगा कर रखा था और इसे भी हम 2 से 3 मिनट तक इसी के साथ भून लेते हैं। इसे हमने 3 से 4 मिनट तक भून लिया है और अब चना भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसमें हम तुरई डालेंगे जो हमने काट के रखा था। सारे नेनुआ को हम इसी में डाल देते हैं और इसे हम मिक्स करेंगे। इसे हम 2-3 मिनट तक इसी तरह से खुला ही भून लेते हैं। इसे हमने 2-3 मिनट तक भून लिया है। अब इसमें हम डालेंगे 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच से भी कम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, सिर्फ अच्छे कलर के लिए, और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। इससे ज़्यादा मसाला इसमें हमें नहीं डालना है। इसमें धनिया और बाकी कोई भी मसाला नहीं डालेंगे। आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार डालें। हमने तेल में भी नमक डाला था इसलिए आधा चम्मच ही डाल रहे हैं। अगर अंदाज़ नहीं है तो इसमें नमक थोड़ा कम ही डालें, क्योंकि पकने के बाद ये गल जाता है तो नमक तेज़ हो जाएगा, तो कम ही डालें। और हम एक छोटा चम्मच इसमें कसूरी मेथी डालेंगे, इससे इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा और खुशबू भी अच्छी आएगी। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे 3-4 मिनट तक खुला ही कुक करेंगे और इसे बराबर चलाते रहेंगे। इसे हमने 3-4 मिनट तक कुक कर लिया है और ये देखिए अब नेनुआ काफ़ी सॉफ्ट भी हो गया है। तो अब इसे हम पैक करेंगे और पैक करने के बाद इसमें हम 4 सीटी लगा लेंगे। 4 सीटी में चना अच्छे से हो जाएगा। गैस को हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। 4 सीटी आ गया है तो अब हम गैस बंद कर देते हैं और इसे हम अपने आप से खुलने देते हैं। अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है, इसे हम खोलेंगे और ये देखिए अब सब्जी बनके बिल्कुल रेडी है। इसमें अभी थोड़ा सा पानी है तो इसे हम 1-2 मिनट तक फिर से सुखा लेते हैं। लेकिन अगर राइस से खाना है तो आप इसे ऐसे ही रहने दें। अब नेनुआ और चना की गर्मा गर्म सब्जी सर्व के लिए रेडी है। अगर इसे राइस से खाना है तो इसमें थोड़ा पानी रहने दें और अगर रोटी से खाना हो तो इसके पानी सुखा दें। ठंडा होने के बाद इसका पानी वैसे भी सूख जाता है।
ये
बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटा बना है। आप इस तरह से सब्जी एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें।
आप।
आप इसे पराठे, पूड़ी, रोटी, दाल चावल किसी के भी साथ खाएं, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप इसे बनाएं, खाएं और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये सब्जी कैसा लगा। और अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you.